हरिदवार नगर निगम में मेयर और अधिकारियों की बीच तालमिल की कमी के साथ साथ बोड़ पारशदों की आपसी खीचतान शहर की सफाई विवस्था पर भारी पड़ रही है और यही बज़ो है कि हर साल होने वाले सफचता सर्वेक्षन में नगर निगम हरिदवार 41 वे पायदान नीचे पहुँच गया है 2022 में देश भर में सफचता के मामले में 244 वे नंबर पर रहने वाला हरिदवार इस बार 285 नंबर पर पहुँच गया है नगर निगम की नेता प्रतिपक्ष सुनील अगरवाल ने मेर अनीता शर्मा पर मनमानी करने का आरूप लगाया है सुनील अगरवाल का यह कहना है कि मेर कॉंग्रिस की हैं लेकिन बोर्ड बीज़ोपिका है मेर का काम करने की इच्छा शक्ती ना के मराबर है उधर मेयर अनीता शुर्मा का कहना है कि साल की शुरुवात में निगम के पास संसाधनों की कमी थी लेकिन अब कुड़ा उठाने के लिए तीन कंपनिया काम कर रही है अब डो टो डोर कुड़ा उठाया जा रहा है हमारे निगम में बोड तो जरूर भाजबा का है लेकिन मेर कांग्रेस की है तो उनकी जो काम करने की इच्छा सकती है वो ना के बरापर है बहानने बाजी जाता है तभी कहेंगे जी मुझा अधिकारी निकाम करने देते हैं तभी मेरी को सुनता नहीं है और जब कोई बिल पास करने हो तो ना उन्हें बोड गया वह शुक्ता होती पड़ती है ना उन्हें किसी बात की पड़ती है चैक पर साइन हो जाते है दूसरी बात यह रही कि जो हमारे हां के आरल कंपनी बिचले साल चली गई थी उसका लगबल साथ महिने तो उसके बाद किसी कंपनी का ठेका नहीं हो गया फिर एक कासा ग्रीन कंपनी को ठेका दिया गया तो उसमें भी इकत्तिस वार्टोप नहीं दिया गया कि वर ईकेना की दो हजार एक किस में मार्च में हमारे कंपनी तो थी न Avatar निगम ने भी उछला और आफ देखी रहोंगे सब जगेchioश तो संब जग़ उछ़रा है और कंपनी एपना काम कर रही है तीन तीन कंपनी आ गई है और समधाता स्वरूप पूरी हमार सा जुड़े हुए हैं स्वरूप क्या जानकारी है आपके पास पूरी खाबर को लिकर देखें निच्चे तोर पर ये मामला पिछले कई सालों से लगातार उलजा हुआ है क्योंकि हमेशा अगर हरदवार के हम बात करें तो पिछले कुछ समय से अगर भाजपा का मेर रहा है तो उस दोरान प्रदेश में सरकार सत्ता के रही है वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में जो है कॉंग्रिस की मेर है तो सरकार भाजपा की है जाए जी बात है कि बीजेपी के जो सवासाथ है उनकी संक्या ज्यादा इसलिए बूर्ड में उनका आधिपित भी ज्यादा है यही वज़ा है कि आपसी खिशतान बनी रहती है अगर मेर कोई फैसला शेयर को लेकर लेती है तो बूर्ड उसका विरूद करता है और बोड अगर फैसला कोई लेता है तो मेर उसका विरोध करती तो ये विवाज लगातार चलता रहता है और इस पीछ रही है शेहर के हालातों की बात करें तो वर्त्मान में हाला की कुड़ा अठाने का कार्य हो रहा है मगर जिस हिसाफ से उस इन पूर्फ के जो हालात थे व दोनों और चाहिए अगर मेर पक्षों या फिर बोड पक्षों वो दोनों एक दूसरे पर लगा रहे हैं मगर जो हालात हैं वो भी कट हैं जी